हेलो गाइज, आप लोग कैसे हो? मैं जीत प्रताप यादव आप लोगों के लिए नई वीडियो लेके आ गया। आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि silver का टेस्टिंग कैसे करते हैं Gravimetric Method के। तो हमें सबसे पहले क्या है, silver चाहिए होता है। हमारे पास ये प्योर silver की आज टेस्टिंग करेंगे। ये हमारे पास silver पड़ा हुआ है गाइज। और ये हाँ, इसके बाद दूसरी चीज़ हमें क्या है, वेइंग बैलेंस चाहिए होता है। जो वेइंग बैलेंस हमारा चाहिए होता है वो सेमी माइक्रो बैलेंस चाहिए होता है। उसमें डेसिमल के बाद पाँच डिजिट आने चाहिए। तो गाइस देख सकते हो पॉइंट के पास क्या पांच डिजिट आ रहे हैं। तो यही बैलेंस silver ऐसे के लिए चल सकता है। इसको हम जीरो कर लेते हैं गाइस। देखो ये जीरो आ गया गाइस। तो ये जीरो अभी आ गया है गाइस। इसको हम क्या करते हैं, जो बैलेंस चाहिए होता है, जो डेसिमल के पास पाँच जीरो आने चाहिए, तो इसका लिस्ट काउंट होगा पॉइंट जीरो वन मिलीग्राम। तो हमें जो पॉइंट जीरो वन मिलीग्राम वाला एक्यूरेसी वाला बैलेंस चाहिए होता है गाइस। तो हमारे पास ये बैलेंस है। अब हमारे पास मटेरियल silver आ चुका है। इसके बाद हमें क्या तीन कटोरियाँ चाहिए होती हैं। कटोरी नंबर वन, कटोरी नंबर टू, कटोरी नंबर थ्री। तो गाइस ये हमने ले लिया है और silver की टेस्टिंग करते हैं ट्रिप्लिकेट में, इसलिए हमने तीन कटोरियाँ ली है गाइस। और हमारे पास silver की एसे शीट भी आ चुकी है गाइस। ये देखिए silver एसे शीट बोलते हैं इसको। इसमें वेइंग वेट इन ग्राम जितना हमने सैंपल नहीं स्क्रैप लेंगे वो लिखेंगे। डेट की स्टेज में टेस्टिंग करेंगे। Sample number, weight of sample drawn, weight of crucible, weight of crucible and silver chloride at constant, weight of silver chloride, fineness, mean fineness, remark. इस तरह से हमारे इसमें सीट में one two three four five six seven eight column है। और तो ये फायर silver की फायर एसे शीट है। हम पहले sample number one two three लिख लेंगे, फिर सैंपल वेट कितना किया माइक्रो बैलेंस से वे करेंगे और उस पर लिख लेंगे। फिर नेक्स्ट प्रोसीजर हम आगे करेंगे। तो गाइस हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम silver को वेइंग के स्टार्ट करते हैं। अब हमने silver की वेइंग स्टार्ट कर दी है, फोर्सेस निकाल रहे हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो गाइस आप लोगों के लिए हम लोग काफ़ी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। अगर गाइस अगर आप इसको लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें करें जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आने वाले दिनों में हमें आप लोगों के लिए और खूब सारी वीडियो लेके आएँ। तो ये हमारा वेइंग रूम है। वेइंग रूम में हमारी स्टार्टिंग हो चुकी है silver टेस्टिंग की। गाइस silver की टेस्टिंग चल रही है। आ, हमारे पास प्योर silver की टेस्टिंग करेंगे बाई Gravimetric Method. तो silver की टेस्टिंग Gravimetric Method से अगर आप करते हैं उसके लिए क्या क्या इक्विपमेंट चाहिए होता है उसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसको आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा first step of testing of silver start होती है, वेइंग ऑफ सैंपल। तो वेइंग ऑफ सैंपल चल रहा है। हम क्या silver की वेइंग काफ़ी एक्यूरेट करते हैं। तो वन पॉइंट जीरो जीरो करेंगे, तीन जीरो तो आने चाहिए। उसके बाद जो भी आए ले लेते हैं। तो हमें वेइंग के टाइम पे ध्यान रखना पड़ेगा कि हमें वन पॉइंट जीरो जीरो तीन जीरो आने चाहिए। उसके बाद जो भी नंबर आएगा ले लेंगे। जितनी ज़्यादा एक्यूरेसी वेइंग में होगी उतनी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा आपका गाइस। तो ये हमारा वेइंग बैलेंस है। ये हमारा क्या है, सिल्वर ऐसे बैलेंस है, ये हमारा माइक्रो बैलेंस है, सटोरियस का है, ये गोल्ड टेस्टिंग के लिए यूज होता है। और वो हमारा बैलेंस है सेमी माइक्रो बैलेंस, उसका लीस्ट काउंट होता है पॉइंट जीरो वन मिलीग्राम। और इसका आता है माइक्रो बैलेंस का point zero zero one milligram, either you can say one microgram. तो ये हमारे दोनों बैलेंस सटोरियस के हैं। इसका गाइस इसका मॉडल नंबर है C P A two two five D. ये देख सकते हैं आप, सटोरियस का माइक्रो सेमी माइक्रो बैलेंस है इसको। और ये है हमारा सटोरियस का ही माइक्रो बैलेंस है, इसका लीस्ट काउंट है point zero zero one milligram और इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है थ्री पॉइंट वन मिलीग्राम। ये देख सकते हो गाइस, आपको देख सकते हैं यहाँ पे फंक्शन बटन है, ऑन ऑफ का बटन है, कैलिब्रेशन का बटन है, सी एफ क्लियर फंक्शन का बटन है, सेलेक्ट एंटर का बटन है, स्टार लगा हुआ, स्टार को दो दबा के ये बैलेंस फुल ऑन पैन को ये देखिए खुल सकता है, बंद हो सकता है। स्टार दबाओगे तो ओपन हो जाएगा, स्टार दबाएंगे तो क्लोज हो जाएंगे, ओपन क्लोज के सेम बटन है। तो ये बैलेंस हमारा कैलिब्रेटेड है, देखिए सटोरियस का बैलेंस है, ये देखिए सटोरियस लिखा हुआ है यहाँ पे। तो काफ़ी अच्छा बैलेंस है ये, इस बैलेंस का, का जवाब नहीं है, काफ़ी एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है इस बैलेंस की। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हमारा ये प्रोसेस में है, सिल्वर का वेइंग चल रही है, तो सिल्वर की वेइंग चल रही है, हम सिल्वर की एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे। हमें क्या है, वन पॉइंट आना चाहिए, वन के आगे हमें तीन जीरो आने चाहिए। अभी फाइनल वेइंग होगी तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो हमें एक्यूरेट वेइंग रखनी है। ये है first step of silver testing. Silver की टेस्टिंग हम ट्रिप्लिकेट में करते हैं as per Indian standard I S two one one three. तो सिल्वर टेस्टिंग के लिए हमारा I S S I S two one one three two thousand fourteen. बंद करो इसको, गेट बंद करो जरा, देखो अभी थोड़ा कम, अभी थोड़ा हल्का सा होता है। तो गाइस ये हमारे पास ये सिल्वर की वेइंग कर रहे हैं गाइस। ये हमारे सिल्वर की वेइंग कर चुके हैं, सिल्वर की वेइंग कर चुके हैं। अभी बंद करो, गेट बंद करो।
एक और टुकड़ा। तो वेइंग में थोड़ा टाइम लगता है गाइस। तो वेइंग ये मेन पार्ट है टेस्टिंग का। वेइंग अगर अच्छी नहीं हो तो वेइंग हमारा टेस्टिंग रिजल्ट सही नहीं आएंगे। हम यहाँ ट्रिप्लिकेट सैंपल लेते हैं, उसमें क्या plus minus zero point one milligram का डिफरेंस इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए एज पर इंडियन स्टैंडर्ड। तो हम वेइंग काफ़ी एक्यूरेट लेंगे। तो गाइस ये वेइंग चल रही है। तो गाइस जैसा कि आप लोग जानते हो, मेरा नाम है अजीत प्रताप यादव, मैं एक कंसल्टेंट हूँ। मैं हॉलमार्किंग सेटअप करवाने की कंसल्टेंसी करता हूँ और ज्वेलर का रजिस्ट्रेशन भी करवाता हूँ और मैं एक ट्रेनर हूँ। मैं हॉलमार्किंग के स्टाफ को ट्रेनिंग देता हूँ। अगर गाइस आप एक हॉलमार्किंग सेंटर रन करते हैं, आपको अपने ऐसे मास्टर क्वालिटी मैनेजर को ट्रेनिंग दिलवाना चाहते हो तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight double one five one two eight nine four. मेरा alternate number nine eight double one five nine eight double one five one two eight nine five. तो गाइज़ ये सिल्वर की वेइंग फाइनल वेइंग चल रही है। गाइज़ देखो जैसा कि हमारा ऐसे मास्टर गाइज़ ले रहा काफ़ी एक्यूरेसी से वेट को। बंद करो, गेट बंद करो। तो गाइज़ ये वेइंग चल रही है हमारी सिल्वर की टेस्टिंग के की फर्स्ट स्टेज है ये। सैंपल को वे करना, सैंपल को हम ट्रिप्लिकेट टेस्टिंग करते हैं सिल्वर में। तो तीन सैंपल लेंगे हम, उसमें पॉइंट जीरो वन मिलीग्राम का डिफरेंस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Gate close. तो ये देखते हैं अभी हमारा वेइंग चल रही है गाइस। हाँ देखिए, तो गाइस देखिए ये हमारी वेइंग फाइनल हो चुकी है। ये देखो one point zero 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 six gram हमने ले लिया है वेट। अब इसको कटोरी नंबर वन में ट्रांसफर। देखिए हमारा ये वेइंग कटोरी का वेइंग बैलेंस है। ये इसका model number C P two two five D और इसका लीस्ट काउंट है D zero point zero one milligram और मैक्सिमम कैपेसिटी दो सौ बीस ग्राम है। वेइंग हमारी फर्स्ट सैंपल की हो चुकी है। ये देख डिस्प्ले में आपको दिख रहा है। अब हम उसको कटोरी नंबर वन में ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए गाइस ये हमारे पास कटोरी है, उस पर नंबर लिखा हुआ, उसको वन नंबर कटोरी में डाल देंगे और वेट लिख लो पहले, और उसको पहले ऐसे शीट पे वेट लिख लेंगे। तो गाइस देखिए सैंपल वन टू थ्री और weight drawn. Guys weight drawn मैं इस पर लिख रहा हूँ। ये वेइंग हमारी स्टार्ट हो चुकी है। वेइंग हमने फर्स्ट सैंपल की वेइंग कर लिया है। वेइंग हमारा सैंपल आया, हमने इसको ऐसे शीट पे लिख लिया है one point triple zero one one और हमने इसको कटोरी नंबर वन में डाल दिया गाइस।
ये गाइस डाल दिया है। अब हम सेकंड सैंपल को भी करेंगे इसी तरह से। तो ये हमारा सैंपल टू की वेइंग चालू है गाइस। और देखिए हमारा बैलेंस जीरो हो रहा है। अगर जीरो नहीं होगा तो टेयर कर देंगे। तो गाइस देखो ऑटोमेटिकली जीरो पे चला जाएगा ये। ये देखिए गाइस ये जीरो हो गया। अब इसको हम वे करेंगे दूसरे दूसरे सैंपल को और फिर दूसरे सैंपल की फाइनल वेइंग आपको दिखाएंगे गाइस। तो गाइस हमारे सेकंड सैंपल की वेइंग हो चुकी है गाइस, देख सकते हैं कि अभी हम स्टेबल हो रहा है हमारा बैलेंस। ये गाइस देख सकते हैं one point triple zero four one two R M G. तो गाइस ये हमारे सेकंड सैंपल की वेइंग हो चुकी है, स्टेबल होने देते हैं। One point triple zero four eight weight आ गया। इसको भी इस वेट को नोट कर लेते हैं हम अपनी फायर ये शीट पे, सिल्वर शीट। तो ये हम गाइस ये हमने नोट कर लिया है। इसका वेट है one point zero zero four eight. Second sample का वेट हमारा one point three zero zero four eight आ गया गाइस। अब हम थर्ड सैंपल की वेइंग करेंगे और इसको हम कटोरी नंबर टू में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये कटोरी नंबर टू में ट्रांसफ़र कर दिया गाइस। Then हम ये करोगे दादा, ठीक है, तो देखते रहो देखते रहो।
नहीं ठीक है, वेट करो यार, वेट न करते, वेट करो।
तीसरे सैंपल की वेइंग हमने स्टार्ट कर दी है। ये हमारा वेइंग बैलेंस जीरो जीरो पे हो गया। अब हम सैंपल डालेंगे इसके अंदर सिल्वर का। तीसरी वेइंग हमारी चल रही है गाइस। गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। हम लोग आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। अगर आप लोग हमें हमारी मोटिवेशन को बढ़ाना चाहते हैं तो प्लीज़ गाइस मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो जैसा गाइस आप लोग जानते हो कि मैं मेरा यूट्यूब चैनल है आयुष्मान स्टडी पॉइंट के नाम से यूट्यूब पर, उस पर दो सौ पचास से ज़्यादा वीडियो अपलोडेड हैं और सारी वीडियो क्या है assaying and hallmarking of gold and silver से रिलेटेड हैं। सारी वीडियो काफ़ी अच्छी वीडियो बना रखा है हमने। वहाँ पे मेरे चैनल पे विजिट करिए, वहाँ से मेरे चैनल पे जो वीडियो हैं उनको देखें, अपने नॉलेज नॉलेज को अपडेट करिए गाइस। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो गाइस ये हमारा सिल्वर का तीसरा सैंपल वे कर रहे हैं गाइस। ये सैंपल हमारा वेइंग का सैंपल की वेइंग चल रही है गाइस। ये थर्ड सैंपल की वेइंग चल रही है और जब वेइंग कंप्लीट हो जाएगी तो हम इसका नेक्स्ट स्टेप करेंगे।
थर्ड वेइंग भी हमारी कंप्लीट हो गई है गाइस, देख सकते हैं। ये गाइस देखो, ये हमारा one point three three zero nine nine आ गया सैंपल का वेट। तो।